So hello everyone, welcome back to another video. तो देखिए आज की वीडियो को आखिरी तक आपको देखना, नहीं तो आपका जो सपना है Class 12 Chemistry 2023 board exam में 95% से एबव लाने का, तो वो टूट सकता है। क्यों? क्योंकि आज के वीडियो में पूरी बुक से, ठीक है, चैप्टर 1 से लेकर लास्ट चैप्टर तक बहुविकल्पीय क्वेश्चन निकाल लिए गए हैं और आपको इस वीडियो में सॉल्व कराए जाएंगे, ठीक है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। और इन सभी का पीडीएफ आपको Telegram ग्रुप में मिल जाएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जाके ज्वाइन कर लीजिए ग्रुप को, ठीक है। और बाकी 2023 बोर्ड एग्जाम के regarding physics, chemistry, math, Hindi, English, biology सबके वीडियोस आ रहे हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं, उनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जाके उनको भी आप playlist मैंने बना दी है, देख लीजिएगा। चैप्टर वाइज playlist है और टॉपिक वाइज भी playlist है, ठीक है। बाकी एक सूचना और आपको देनी है, सूचना ये है कि हमने स्कूल ज्वाइन कर लिया है, तो 7:30 से लेके और 1:30 बजे तक तो स्कूल में रहते हैं हम, ठीक है। उसके बाद घर आते हैं और साढ़े तीन से साढ़े तीन बजे कोचिंग के लिए चले जाते हैं, उसके बाद वहाँ से 5 बजे छुट्टी होती है, तो करीब करीब 5:30 बजे घर आ पाते हैं, ठीक है। तो वीडियो बनाने का टाइम बहुत कम रहता है, लगभग देखिए 1:30 बजे तो लगभग हम घर आते हैं स्कूल से, तो 1:30 से लेके और 3:30 के बीच में, उसके बीच में खाना नहाना सब कुछ करना होता है, तो उसी के बीच में वीडियो भी शूट करनी होती है और अपलोड भी करनी होती है, ठीक है। तो कभी-कभी अगर वीडियो नहीं आए तो आप टेंशन मत लीजिएगा, ठीक है। बाकी चलते हैं अपने टॉपिक की ओर, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है।
सो देखिए, मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ कि आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। पूरी बुक के बहुविकल्पीय प्रश्न आज की एक ही वीडियो में देखेंगे, जो कि 2023 बोर्ड एग्जाम के रिगार्डिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट है। 55 बहुविकल्पीय क्वेश्चन होंगे, ठीक है, 55, समझ लीजिए कितने सारे क्वेश्चन है, ठीक है। बहुत बढ़िया सिलेबस आपका कवर होगा। पहला टॉपिक देखते हैं, पहला क्वेश्चन देखते हैं, फलक केंद्रित एकक कोष्ठिका में परमाणुओं की संख्या कितनी होती है। ये मैंने आपको देखिए अलग से पूरा टॉपिक कराया था, फलक केंद्रित एकक कोष्ठिका, किनारा केंद्रित एकक कोष्ठिका, अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका, सब मैंने आपको कराए थे। तो उसमें परमाणु की संख्या भी निकाली थी सबकी अलग अलग, कितनी आई थी वहाँ पे, 4 आई थी, ठीक है। तो पहले का आंसर कितना हो जाएगा अपना, 4, ठीक है। F E three O four का क्रिस्टल है, बताइए क्या है, प्रतिचुंबकीय है, लोह चुंबकीय है, अनुचुंबकीय है, या इनमें से कोई नहीं। अब देखिए मैंने आपको प्रतिचुंबकीय, अनुचुंबकीय, लोह चुंबकीय, फेरी चुंबकीय, ये सारे पदार्थ मैंने आपको कराए थे और उनके मैंने एग्जाम्पल भी आपको लिखाए थे। मैंने देखिए एक बात हमेशा यही कही है कि आप जब भी कोई भी क्वेश्चन करेंगे या कोई भी टॉपिक करेंगे, अगर उसमें एग्जाम्पल दिया हुआ है तो एग्जाम्पल के साथ उसे करिए, ठीक है। अब यहाँ पे बोल रहा है कि F E three O four का क्रिस्टल है, तो ये किसका उदाहरण है इनमें से, इनमें से इन चारों में से किन का उदाहरण है, ठीक है। इनमें से तीनों का उदाहरण है या नहीं है, अगर नहीं है तो लगा देंगे इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो ये इनमें से कोई भी नहीं है, ठीक है। अब आप बोलेंगे सर ये तो एफ ई यानी कि आयरन है तो लोह चुंबकीय हो सकता है, ये तो नहीं हो सकता, ठीक है। ये है फेरी चुंबकीय पदार्थ का उदाहरण, ठीक है, मैंने आपको बताया था वहाँ पे। तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, क्लियर है। आते हैं तीसरे पे, तीसरा है फ्रैंकल तथा शोटकी दोष, शोटकी दोनों ही दोष प्रदर्शित करने वाला यौगिक है, यानी कि ऐसा कौन सा यौगिक है जो कि दोनों ही दोष प्रदर्शित करता है, ठीक है। N A C L sodium chloride, K C L potassium chloride, C S C L A G B R, A G B R इनकी, ए जी बी आर इनकी सिल्वर ब्रोमाइड, ठीक है। तो इन चारों में से कौन सा होगा जो कि शॉटकी दोष और फ्रैंकल दोष दोनों प्रदर्शित करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा अपना ए जी बी आर, ठीक है, यानी कि सिल्वर ब्रोमाइड। क्लियर है। उसके बाद ग्रेफाइट है, ग्रेफाइट क्या है, आयनिक ठोस, धात्विक ठोस, सहसंयोजी ठोस या फिर आणविक ठोस। बता दिए इसका आंसर, जल्दी जल्दी बताइए, जल्दी बताइए इसका आंसर फटाफट। तो इसका आंसर हो जाएगा सहसंयोजी ठोस। जब मैंने आपको ये चारों ठोस पढ़ाए थे तो वहाँ पे मैंने आपको इनके एग्जाम्पल भी लिखाए थे, ठीक है। तो ग्रेफाइट लिखाया था हमने सहसंयोजी ठोस में, ठीक है। आप playlist चेक कर लीजिए, वहाँ पे आपको वीडियो मिल जाएंगे। एक क्रिस्टलीय ठोस में होती है दीर्घ परासकोटि, लघु परासकोटि, अनिश्चित, अनिश्चित व्यवस्था या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो बताइए इसकी व्यवस्था कैसी होती है, क्रिस्टलीय ठोस यानी कि इसकी व्यवस्था कैसी होती है, जल्दी बताइए। तो इसकी जो व्यवस्था होती है वो दीर्घ परासकोटि होती है, ठीक है। क्या होती है, दीर्घ परासकोटि। पोटेशियम सल्फेट है, आयनिक ठोस है, धात्विक ठोस है, सहसंयोजी ठोस है या फिर आणविक ठोस है। बताइए इन चारों में से कौन सा ठोस है ये। तो ये है अपना आयनिक ठोस। जब मैंने आपको चारों ठोस पढ़ाए थे तो वहाँ पे आयनिक ठोस के, आयनिक ठोस के एग्जाम्पल में मैंने आपको पोटेशियम सल्फेट लिखाया था। तभी तो मैं कहता हूँ कि आपको कोई भी अगर टॉपिक याद करना है, कोई भी क्वेश्चन आपको याद करना है तो आप उसको एग्जाम्पल के साथ याद कीजिए, मैं इसीलिए कहता हूँ बस, ठीक है। तो चैप्टर वाइज मैंने यहाँ पे लिखे हैं, देखिए अब अपने जो क्वेश्चन आएंगे वो चैप्टर नंबर 2 से आएंगे, विलयन से, ठीक है। तो 90 ग्राम जल और 1.8 ग्राम ग्लूकोज को मोल प्रभाज है, ग्लूकोज का मोल प्रभाज है, तो इसका मोल प्रभाज हमें निकालना है, ठीक है। तो वहाँ पे क्या निकालते थे, x upon x plus one ऐसे निकालते थे इस वाले फॉर्मूले से। तो देखिए मैंने आपको बहुत सारे करीब 3 से 4 नोमेरिकल मैंने बिल्कुल ऐसे करा दिए जो कि बिल्कुल सेम सेम नोमेरिकल है, ठीक है। यहाँ पे आपको जल का भार दिया हुआ है, जल का अणुभार निकाल लेंगे, ठीक है। 18 होता है शायद जल का अणुभार, उसमें रख के आप इजीली कर सकते हैं, बहुत ईजी हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। तो निकाल के इसमें बताइए कौन सा आंसर आएगा, ठीक है, कौन सा आपका ऑप्शन होगा वो आपको यहाँ पे लगा लेना है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल ठीक हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आते हैं शुद्ध जल की मोलरता होती है, तो इसमें बता, बताना है आपको शुद्ध जल की मोलरता कितनी होती है, ठीक है। तो वो होती है फाइव, पचपन पॉइंट फाइव सिक्स, ठीक है, कितनी होती है, fifty five point five six, clear है। किस सूत्र द्वारा मोलल उन्नयन स्थिरांक, जिसको के बी भी बोलते हैं, इसकी गणना की जा सकती है, ठीक है। इनमें से चार सूत्र आपके पास दे रखे हैं, तो चारों सूत्रों में से कौन से से हम इसकी गणना कर सकते हैं बताइएगा। तो इसका हो जाएगा पहला ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल ठीक, M into T B into W upon एक हज़ार इंटू स्मॉल डब्लू, ठीक है, ये कैपिटल डब्लू है, स्मॉल डब्लू है, ठीक है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 10 पे, जो कि न्यू पेज में लिखा हुआ है।
अब देखिए कुछ स्टूडेंट बोर होने लगेंगे कि सर ये क्या पढ़ा रहे हैं आप, तो देखिए जो बच्चा कभी बोर नहीं होता पढ़ाई से वही टॉप टॉप करता है बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। ये बात आप हमेशा याद रखना, क्लियर है। तो आपने जो तीसरा चैप्टर है, ये देखिए जो तीसरा चैप्टर था ये विद्युत रसायन, तो ये जो क्वेश्चन है अभी है विद्युत रसायन से, ठीक है। तो निम्न में से निम्न में से निम्नतम हिमांक वाला विलयन है, ठीक है। ये वाला जो क्वेश्चन है ये आपका चैप्टर टू से ही होगा, यहाँ से है, ठीक है, चैप्टर थ्री से। तो निम्न में से निम्नतम हिमांक वाला विलयन है, हिमांक, गलनांक, ठीक है, ये आपको मैंने पढ़ाया था, तो उसमें बताइए कि इसमें से कौन सा विलयन होगा। उदाहरण टपक रखा है यहाँ पे फिर से, तो मैंने यही कहा कि हमेशा उदाहरण के साथ करिएगा तो आपको बहुत ईजी हो जाता है केमिस्ट्री, ठीक है। पोटेशियम सल्फेट इसका आंसर हो जाएगा। धातु जो सरलता से ऑक्सीकृत हो जाती है, ठीक है, इसमें से बताना कौन सी धातु है, धातु है जो आसानी से ऑक्सीकृत हो जाती है, कॉपर, सिल्वर, एल्यूमिनियम या प्लेटिनम, ठीक है, ये आपको बताना है। इसमें से बताइए कौन सा इसका आंसर, इसका आंसर हो जाएगा सिल्वर, ठीक है, यानी कि एजी। किसी भी इलेक्ट्रोड को, किसी भी इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड विभव निर्भर करता है किस पर, धातु की प्रकृति पर, विलयन के ताप पर, विलयन की मोलरता पर, या फिर इन सभी पर। तो इसका आंसर हो जाएगा इन सभी पर निर्भर करता है, ठीक है। इलेक्ट्रोड दो प्रकार के होते हैं, कैथोड और एनोड, ठीक है। तो वो सब जो है वो इन, इन सभी चीज़ों पर निर्भर करते हैं, ठीक है। अगर इसमें आप परिवर्तन करेंगे तो वो भी परिवर्तित होगा। अच्छे चालकत्व विलयन वाले पदार्थ हैं, इनमें से जो ऐसे कौन से पदार्थ हैं जो अच्छे चालकत्व विलयन वाले हैं, तो दुर्बल विद्युत अपघट्य, प्रबल विद्युत अपघट्य, या केवल विद्युत अपघट्य या उत्प्रेरक। तो अच्छे चालकत्व बोला तो प्रबल, प्रबल विद्युत अपघट्य होगा, सीधी सी बात है। प्रबल का मतलब क्या होता है, वह अपघट्य जिसमें ज्यादा बल हो, ठीक है, प्रबल, क्लियर है। विशिष्ट चालकता की इकाई है, ठीक है, विशिष्ट चालकता की इकाई यानी कि मात्रक पूछ रहा है, ये सिंपल सी बात करें तो सेंटीमीटर की power minus two ohm inverse, centimetre ohm inverse, तुल्यांक inverse, centimetre inverse ohm inverse, या फिर सेंटीमीटर की पावर माइनस टू ओम, ठीक है, ये आपको बताना है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल ठीक हो जाएगा, centimetre inverse ohm inverse, clear है। उसके बाद आता है तनुता बढ़ाने पर विशिष्ट चालकता। देखिए चालकता से दो क्वेश्चन बने पड़े तो इसका आपको फॉर्मूला बिल्कुल याद होना चाहिए, ठीक है। तो ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो तनुता बढ़ाने पर विशिष्ट चालकता बढ़ती है, घटती है, स्थिर रहती है। स्थिर का मतलब जितनी है उतनी ही रहती है, या फिर इनमें से कोई नहीं, बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा घटती है। अगर आप तनुता बढ़ाएंगे तो चालकता होगी वो क्या होगी, घटेगी, ठीक है। अब आते हैं चैप्टर नंबर फोर पे, जो अपने क्वेश्चन दे रखे हैं वो चैप्टर नंबर फोर के क्वेश्चन है, ठीक, ठीक है। हाँ, इस सूत्र को बता देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो ये आपको के टाइप का दिखा रहा है तो ये के नहीं है, ये है kappa. Kappa is equal to one upon rho, ठीक है। जहाँ पे कप्पा रो जो आपका विशिष्ट प्रतिरोध है और जो कप्पा जो है वो आपकी विशिष्ट चालकता है। ये जो है ये आपका ये, ये साइन जो ये कप्पा है, ठीक है, क्या है, कप्पा, ठीक है। अब आते हैं सोलहवें क्वेश्चन पे, ठीक है, जो कि चैप्टर नंबर फोर रासायनिक बलगतिकी से है। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग, स्थिरांक तथा अर्ध आयु काल में संबंध है। ये एक ऐसा टॉपिक है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है और पूरा टॉपिक मैंने आपको सॉल्व कराया है। प्रथम कोटि की अभिक्रिया, शून्य कोटि की अभिक्रिया, सबके न्यूमेरिकल कराए हैं, वेग, स्थिरांक, वेग समीकरण सब मैंने आपको करा दिया है, ठीक है। तो आप उसका playlist बना हुआ है, आप देख लीजिए, ठीक है। तो संबंध आपको बताना है क्या होता है, K is equal to zero point six nine three two upon T half, दूसरा ये है zero point six nine three one upon T half, तीसरा है K is equal to T half zero point six nine three two, चौथा है K is equal to zero point six nine three four upon T half, ठीक है। ये जो के होगा आपका यहाँ होगा, ठीक है। तो इसमें बताना है कौन सा ऑप्शन ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्या होता है zero point six nine three two upon T half. कई जगह में बुकों में आपका हो सकता है टू ना हो, zero point six nine three upon T half हो, तो वो इसलिए छोड़ा हुआ होता है क्योंकि दशमलव के बाद अगर दो अंक होते हैं तो आपके काफ़ी होते हैं। क्लियर है। आगे बढ़ते हैं सत्रहवें क्वेश्चन पे। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक के का समीकरण है, तो इसमें बताइए कौन सा समीकरण हो जाएगा। बताइए K is equal to two point three zero three upon T log ten A upon A minus X, जहाँ पे ए होती है अभिकारक, अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता और ए माइनस एक्स होती है अभिक्रिया में जितना समय लिया है उस समय के बाद सांद्रता, जो शेष सांद्रता आपकी बचेगी, ठीक है, समय के बाद सांद्रता। क्लियर है। के इज इक्वल टू दूसरा ऑप्शन है K is equal to four point three zero six upon T log ten A upon A minus X. Option number C है K is equal to ten upon T half log ten A minus X upon A. Option number D है K is equal to zero point six nine three T half log A upon A minus X. तो इसका ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। Answer K is equal to two point three zero three upon T log ten A upon A minus X. Clear है। अब देखिए हमने कितने क्वेश्चन देख लिए हैं, सत्रह क्वेश्चन देख लिए हैं, अट्ठारहवां क्वेश्चन नेक्स्ट पेज भी लिखा हुआ है, चलिए चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर अट्ठारह देखिए ये लिखा हुआ है, स्टडी अगर आपको करनी है तो बोर बिल्कुल भी नहीं होना, ये ध्यान दीजिएगा, कभी भी पढ़ाई से बोर मत होइएगा, ठीक है। बाकी playlist इन सब का बना हुआ है टॉपिक का, तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, जाके चेक कर लीजिए, देख लीजिए सभी वीडियो एक तरफ से, ठीक है। शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक का मात्रक है, बताइए क्या है इसका मात्रक, litre second inverse, litre mole inverse second inverse, mole litre second inverse, ठीक है, यहाँ पे मोल लीटर इनवर्स भी है, second inverse, mole second inverse. तो इन चारों में से बताइए कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, mole litre inverse second inverse, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा सी। वेग स्थिरांक ताप बढ़ाने पर क्या होगा, बढ़ेगा, घटेगा, अपवर्तित रहेगा या इनमें से कोई नहीं। अपवर्तित का मतलब स्थिर, ठीक है। तो वेग स्थिरांक अगर ताप बढ़ाएंगे तो वेग स्थिरांक जो होगा वो क्या होगा, वो होगा बढ़ेगा, ठीक है। क्लियर, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई है, ठीक है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए पूछा है यहाँ पे, ठीक है। Mole litre inverse second inverse या फिर सेकंड इनवर्स या फिर mole inverse litre second inverse, mole inverse litre inverse second, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सेकंड इनवर्स, ठीक है। जो अब आते हैं क्वेश्चन वो आते हैं अपने चैप्टर नंबर फाइव से, पृष्ठ रसायन से, ठीक है।
सरफेस केमिस्ट्री। संपर्क विधि द्वारा H two S O four का उत्पादन करने में प्रयुक्त उत्प्रेरक है, ठीक है। यानी कि आपने देखिए दो विधि पढ़ी होंगी, H two S O four का उत्पादन करने वाली यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल, H two S O four sulphuric अम्ल का उत्पादन जो करती हैं, एक है ओस्टवाल्ड विधि और एक है संपर्क विधि। तो संपर्क विधि में जिस उत्प्रेरक का आप उपयोग करते हैं वो वाला उत्प्रेरक कौन सा है, मैं इसीलिए कहता हूँ उदाहरण भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुविकल्पीय बन जाता है। A L two O three का प्रयोग करते हैं, C R two O three, V two O five या फिर एम एन ओ टू। तो उसका उसमें जो उपयोग करते हैं संपर्क विधि में जो प्रयोग करते हैं वो प्रयोग करते हैं वी टू ओ फाइव का। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। कोहरा निम्न कोलाइडी अवस्था का उदाहरण है, क्या है इसमें बताइए। गैस में द्रव परिक्षिप्त है या फिर गैस में गैस परिक्षिप्त है, गैस में ठोस परिक्षिप्त है या द्रव में ठोस परिक्षिप्त है, ठीक है। जैसे कि आपने ठंडों में देखा होगा जो कोहरा आ जाता है तो उसमें बताइएगा कि कोहरा जो है वो कोलाइडी अवस्था का कौन सा उदाहरण है। तो आपने देखा होगा जो वातावरण में जो होता है गैसें पाई जाती हैं और जब कोहरा आता है तो कोहरा जो होता है द्रव जो है वो परिक्षिप्त अवस्था में होता है और गैस जो होती है वो परिक्षेपण अवस्था में होती है, ठीक है। परिक्षेपण व्यवस्था में तो आपको ऐसे तो दिखता नहीं है कि इसमें पानी है मतलब द्रव है या नहीं है, लेकिन जब भी आप देखिए ज़्यादा कोहरा आ रहा है और आप जा रहे हैं साइकिल से जा रहे हैं या बाइक से या किसी वाहन से जा रहे हैं, तो आपने देखा होगा कि आपके बाल गीले हो जाते हैं या आपकी टी शर्ट पे या जर्सी पे या जैकेट पे ओस टाइप की एक द्रव टाइप का आपका आ जाता है, आपने ध्यान दिया होगा, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि गैस में द्रव परिक्षिप्त होता है, ठीक है। क्लियर है, क्योंकि गैस तो होती है लेकिन द्रव आता है, ठीक है। अब आते हो 23 पे, जब वायु परिक्षेपण माध्यम में होती है तो बना हुआ सॉल कहलाता है एल्कोसॉल, हाइड्रोसॉल, बेंजोसॉल या फिर एरोसोल। तो देखिए वायु जब परिक्षेपण माध्यम में होती है तो वायु की इंग्लिश क्या होती है, एयर, तो इसका आंसर हो जाएगा एरोसोल, ठीक है। क्या हो जाएगा, एरोसोल, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 24 जो क्वेश्चन है वो है औषधियाँ किस अवस्था में सर्वाधिक प्रभावी होती हैं, ठोस में, विलयन में, इनमें से कोई नहीं, सॉरी एक तो छोड़ दिया कोलाइडी, ठीक है, ए कोलाइडी, बी ठोस, सी विलयन और डी इनमें से कोई नहीं। तो अगर आप दुकान से या मेडिकल से कोलाइडी के रूप में आप अगर औषधियाँ लेते हैं तो जो है वो अधिक प्रभावी होंगी आपके लिए, ठीक है। कोलाइडों को शुद्ध करने के लिए कौन सी विधि, सो कोलाइडों को शुद्ध करने की विधि है, इसमें से कौन सी विधि ऐसी है जो कोलाइडों को शुद्ध करती है? पेप्टीकरण है, स्कंदन है, अपोहन है, ब्रेडिंग की आर्क विधि, बताइएगा, ठीक है, बिल्कुल जल्दी बताइए, समय नहीं है, कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। तो इसका आंसर हो जाएगा अपोहन, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। मैंने आपको चारों तीनों टॉपिक पढ़ाए भी हैं, ये छूटा हुआ तो ये मैं आपको पढ़ा दूंगा, ठीक है। पर्पल ऑफ कासियस है, क्या है, A H two S three sol, ये एस थ्री है, ठीक है, A U sol, sulphur sol या फिर एफ ई ओ एच का होल थ्राई सॉल, ठीक है। इसमें से बताना है कौन सा आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ए यू सॉल, ठीक है। अब जो 27 नंबर से क्वेश्चन जो है वो नेक्स्ट पेज पे, चलिए चलते हैं।
तो न्यू पेज पे आ गए हैं, जो छठा चैप्टर है पी ब्लॉक के तत्व। तो 27 क्वेश्चन जो होगा वो पी ब्लॉक के तत्व से स्टार्ट होगा। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। मैंने 50 जब मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक बताया था उसमें से ही मैंने आपको बताया था कि इस चैप्टर से पता नहीं कब क्या पूछ ले, क्योंकि पूरा का पूरा चैप्टर ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। निम्नलिखित में से सर्वाधिक इकाई है, क्या है सर्वाधिक इकाई? A S H three, S B H three, P H three या फिर एन एच थ्री। तो अमोनिया यानी कि एन एच थ्री सर्वाधिक इकाई है, ठीक है। जल्दी जल्दी बताते हैं अब थोड़ा। प्रबल विद्युत ऋणात्मक हेलोजन है, ठीक है। देखिए हेलोजन को हम किससे दिखाते हैं? हेलोजन को हम एक्स से दिखाते हैं, ठीक है। किससे? ये जो आपका एक्स होता है, तो इसमें क्या आता है? Fluorine, chlorine, bromine, iodine, iodine, ठीक है, आयोडीन, तो बहुत आयोडीन, ठीक है, बहुत सारे आते हैं इसमें। तो जो प्रबल विद्युत, अब अब इसमें प्रबल विद्युत ऋणात्मक हेलोजन बोला, ठीक है, प्रबल विद्युत ऋणात्मक हेलोजन बोला, तो इसमें जो आपका आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? ए, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा फ्लोरीन, ठीक है, फ्लोरीन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा गला आज ऐसी हो रहा है हमारा, ठीक है। बाकी इसमें आते तो बहुत सारे हैं, लेकिन प्रबल पूछा है, प्रबल विद्युत ऋणात्मक पूछा है, वो भी हेलोजन में तो चारों आते हैं, लेकिन प्रबल विद्युत ऋणात्मक पूछा है तो इसमें केवल क्या आएगा? फ्लोरीन, ठीक है। वायुमंडल में सर्वाधिक पाई जाने वाली गैस कौन सी है? हीलियम है, नियॉन है, आर्गन है, क्रिप्टन है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर है हीलियम, ठीक है। हीलियम वायुमंडल में सर्वाधिक गैस पाई जाती है। हीलियम का मुख्य स्रोत है वायु, मोनोजाइट रेत, रेडियम या फिर इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मोनोजाइट रेत, ठीक है। अब आप लिखेंगे सर आपने सातवें चैप्टर से नहीं बताया डी एवं एफ ब्लॉक के तत्व, ठीक है। तो देखिए बहुत सारा मटेरियल था, तो मैंने भी सोचा कि ज़्यादा लंबा वीडियो बना के भी मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि आप लोग बोर तो पक्का होगे, ठीक है। तो मैंने सोचा कि ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बनाते हैं, ये क्वेश्चन आपको सेवन से कल प्रोवाइड करा देंगे। अब बोलेंगे सर आपने फिर पचपन क्यों लिखा था? पचपन मैंने इसलिए लिखा था ताकि आप भूले ना कि बाकी में पचपन क्वेश्चन हम कराएंगे। कल आपको इसका वीडियो मैं बता रहा हूँ कि कल साढ़े सात पी एम पे, रात के साढ़े सात पी एम पे तैयार रहिएगा, इसके आगे के क्वेश्चन वहाँ पे आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में।